हेलो फ्रेंड, स्टडी अड्डा के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब बटन के जस्ट बगल में आपको एक बेल मिलेगी, उस बेल पे क्लिक कर दे, जिससे इन फ्यूचर जो भी वीडियो हम अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आज जो है इस वीडियो लेक्चर में हम जो है chemistry के बारे में डिस्कशन करेंगे, देखेंगे कि chemistry के कैसे क्वेश्चन बनते हैं जो एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। हम एक सेक्शन ले रहे हैं बेसिकली जिसमें, अ, उस उसका धातु है और धातु किस तरह बना है, वो संगठन किस तरह है, मतलब कि मेटल और उनके एलॉय के बारे में। इससे एक क्वेश्चन मिल ही जाता है अक्सर, तो देखेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलिएगा। कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद प्लेलिस्ट में जरूर जाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला डच मेटल। अच्छा, जिनको लगे कि हिंदी और इंग्लिश का, तो मैं यहाँ पे इंग्लिश में लिखा हूँ लेकिन डिटेलिंग पूरा हिंदी में करूँगा तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। डच मेटल क्या होता है और ये किस तरह से बनता है। डच मेटल को हिंदी में भी डच धातु कहते हैं। ये तांबा और जस्ते का कॉम्बिनेशन होता है। कॉपर, कॉपर मीन्स तांबा एंड जिंक, जिंक मीन्स जस्ता। इसमें तांबा जो है 84% होता है और जिंक जस्ता जो है 16% होता है। इसके बारे इसका लास्ट में एक ट्रिक देखेंगे याद करने के लिए, अभी आप समझ लीजिए। और डच के बाद ब्रॉस, ब्रॉस मीन्स क्या होता है, पीतल। पीतल भी तांबा और जिंक का मिक्सचर होता है, लेकिन इसका 70% कॉपर होता है और जिंक 30% होता है। एंड मुंज मेटल, मुंज मेटल को भी हिंदी में मुंज धातु कहते हैं। इसमें कॉपर 60% होता है और जिंक 40% होता है। तो कैसे हम इसको याद कर सकते हैं? हम याद करेंगे D B M, database management system. आपने कंप्यूटर में एक नाम सुना होगा D B M. D for Dutch metal, B for brass, M for Munj metal. ठीक है, जब ये चीज़ दिमाग में सेट हो जाए तो सब जो है क्या कॉपर और जिंक से मिलकर बने हैं, इतना तो आप याद ही कर सकते हैं। D B M copper and zinc से मिलकर बने हैं, लेकिन इनका परसेंटेज कैसे याद करेंगे? तो देखिए, D for Dutch metal zinc 16% है, फिर बी में 30% है और फिर 40% है। तो ये बढ़ते जा रहा है। अगर आप एक याद कर लें डी 16% तो आपके दिमाग में रहेगा 16 से ज़्यादा होगा, मतलब 30 के आसपास, और एम लास्ट में 40। तो ये जिंक का जो है बढ़ते जा रहा है, या आप कॉपर से भी याद कर सकते हैं, कॉपर घटते जा रहा है। तो डी बी एम में कॉपर एंड जिंक है, मतलब तांबा और जस्ता है। डच मेटल में 84%, 84% तांबा है और जिंक 16% है। ब्रास पीतल में 70% और 30% है। मुंज मेटल में 60% और 40% है। नेक्स्ट देखते हैं गन मेटल। देखिए अभी तक जो कॉपर और जिंक तांबा और जस्ता से मिलकर बने थे केवल उनकी बात किए थे, अब इसमें कुछ ऐड हो रहा है। गन मेटल में देखिए क्या होता है, गन मेटल में कॉपर तो आपका होता है ये 88% और जिंक भी होता है 10%, साथ में टिन जो है 2% ऐड हो जाता है। सॉरी थोड़ा सा गलती हो रहा है यहाँ पे। देखिए टिन क्या होता है 10% होता है और जिंक 2% होता है। इसको आप एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है, इसको एक बार आप देख लीजिएगा। गन मेटल में कॉपर, टिन और जिंक, हम ज़्यादा नहीं केवल 20 क्वेश्चन लिए हैं जो इम्पोर्टेंट है। 20 में से ही आपको पेपर में मिल जाएगा, 20 से ज़्यादा आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। 20 में से 10 तो आज ही याद हो जाएगा। अब बस वीडियो लास्ट तक देखिएगा। गन मेटल में क्या होता है, कॉपर 88% होता है, टिन 10% होता है, जिंक 2% होता है। गन मेटल के बाद आते हैं जर्मन सिल्वर। ये ऐसा सिल्वर है जो सिल्वर नहीं होता। एक क्वेश्चन आता है कि ऐसा इसमें से कौन सा है जो सिल्वर नहीं है, तो वो कौन सा है, जर्मन सिल्वर। जर्मन सिल्वर में क्या होता है, कॉपर 51, देखिए कॉपर इसमें भी है, कॉपर इसमें भी है, जिंक 35 और निकल इसमें होता है 14%। तो यहाँ पे देखिए क्या है, जर्मन सिल्वर और क्या है ये निकल। ये आपका गन मेटल है, ये आपका टिन है। देखिए यहाँ पे आप दिमाग में आपको सेट करना तो इससे सेट कर लीजिए। यहाँ पे एक मात्रा है, यहाँ पे भी एक मात्रा है, यहाँ पे जर्मन सिल्वर दो मात्रा है ऊपर लगी हुई, यहाँ पे दो मात्रा। तो जर्मन सिल्वर में कॉपर और जिंक, कॉपर और जस्ता तो रहता ही, साथ में निकल ऐड होता है। गन मेटल में घन धातु में कॉपर और जिंक तो रहता ही है, साथ में टिन जो है ऐड हो जाता है। तो अब आप कैसे इस चीज को दिमाग में बैठाएंगे, अभी तक हमने क्या बैठाया था, D B M, sorry D B M Chhattisgarh, D B M G G, ठीक है। तो आप इसको बनाएंगे D B M G G, D B M G के पास, D B M G G, D B M G G के पास कॉपर और जस्ता तो रहता ही है। दिमाग में किसी तरह आप सेट कर सकते हैं कि D B M G G के पास तांबा और जस्ता तो रहता ही है, और साथ में आप उसको उसी तरह अलग कर सकते हैं। D for Dutch metal, B for brass जिसको तांबा कहते हैं, मुंज मेटल सॉरी पीतल कहते हैं, बी for ब्रॉस पीतल कहते हैं, मुंज मेटल, गन मेटल और जर्मन सिल्वर में कॉपर और जस्ता तो रहता ही है, साथ में गन मेटल में आपका टिन ऐड होता है और जर्मन सिल्वर में आपका क्या ऐड होता है, निकल। नेक्स्ट देखते हैं ब्रॉन्ज। ब्रॉन्ज मीन्स क्या होता है, कांसा। कांसा नाम आप सुने होंगे। इसमें क्या होता है, कॉपर और टिन, तांबा और टिन।
तांबा इसमें 89% रहता है, टिन 11% होता है। घंटा धातु बेल मेटल, जब, अ, मंदिर में जाते हैं उसमें जो घंटी लगी रहती है वो किस चीज़ से बनी होती है? तो इसमें कॉपर और टिन होता है। देखिए bronze B B, B B, B B में कॉपर और टिन होता है, मतलब ब्रॉन्ज में कॉपर प्लस टिन और घंटा धातु बेल मेटल में कॉपर और टिन। थोड़ा सा इनका परसेंटेज अलग है, वो आप दिमाग में रखिएगा। ब्रॉन्ज में 89 कॉपर होता है और घंटा धातु में केवल 80 कॉपर होता है। तो बी बी ब्रॉन्ज और बेल मेटल। ब्रॉन्ज को क्या कहते हैं? कांसा। कांस, कांस से नाम सुने हैं या इसको ऐसे भी लिखते हैं कांसा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं सोल्डर। देखिए जब आप कोई चीज़ सोल्डर करवाते हैं तो उसमें क्या मिला जाता है? उसमें सीसा और टीन मिला रहता है। लेड, लेड मीन्स सीसा और टीन। सीसा के परसेंटेज कितना होता है? 68% और टीन जो है 32% होता है। ये थोड़ा हिंदी में लिख दिया, इसका इंग्लिश भी सेम होगा। टाइप मेटल, टाइप मेटल में देखिए क्या क्या होता है। टाइप मेटल में आपका सीसा होता है, एंटीमनी होता है और टिन होता है। सीसा 81% होता है, एंटीमनी 16% होता है, टिन 3% होता है। टाइप मेटल के बाद मुद्रा मेटल आता है। मुद्रा मेटल में सीसा, टिन और एंटीमनी, मतलब जहां पे मेटल है T M, T M, T M, T M याद कर लीजिए, टाइप मेटल, मुद्रा मेटल, उसमें टी एम में सीसा, एंटीमनी और टिन जरूर आएंगे। और T M S, T M S, T M S, type metal, मुद्रा मेटल और सोल्डर। सोल्डर से आपका लास्ट में एंटीमनी गायब हो जाएगा, केवल लेड और टिन रह जाएंगे, केवल सीसा और टिन रह जाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं मैग्नेलियम। मैग्नेलियम, मैग्नेलियम को इंग्लिश और हिंदी दोनों में मैग्नेलियम ही कहते हैं। इसमें एल्युमिनियम और मैग्नीशियम होता है। तो आप मैग्नेलियम से मैग्नीशियम याद कर सकते हैं, 5% होता है और एल्युमिनियम आपका 95% होता है। ड्यूरेलियम, ड्यूरेलियम में एल्युमिनियम होता है, कॉपर होता है और मैग्नीज होता है। देखिए लियम, लियम से आप याद कर सकते हैं कि एल्युमिनियम और मैग्नीशियम तो जरूर होगा, मैग्नीशियम मैग्नीज, ठीक है। तो मैग्नेलियम में एल्युमिनियम 95% और मैग्नीशियम 5% और ड्यूरेलियम में एल्युमिनियम 95%, कॉपर 4% होता है और मैग्नीज 0.5 और मैग्नीशियम 0.5। तो इसमें चार चीज होते हैं, कौन-कौन से? ड्यूरेलियम में एल्युमिनियम, कॉपर, मैग्नीशियम और मैग्नेलियम में एल्युमिनियम और मैग्नीशियम होता है ये, साथ में इसमें मैग्नीज और कॉपर भी होता है।
कृत्रिम सोना, रोल्ड गोल्ड। देखिए कृत्रिम सोना और रोल्ड गोल्ड में अंतर है, थोड़ा सा अंतर है केवल। देखिए कृत्रिम सोना में भी तांबा होता है, रोल गोल्ड में भी तांबा और एल्युमिनियम होता है, दोनों में सेम होता है। बस होता क्या है, कृत्रिम सोना में आपका तांबा 19% रहता है, एल्युमिनियम 10% रहता है, और रोल गोल्ड में ये हो जाता है 89.1 एंड 10.9। बस इतना सा बहुत हल्का चेंज होता है, इस चेंज को एग्जाम में नेगलेक्ट कर देते हैं। तो कृत्रिम सोना और रोल गोल्ड किससे मिलकर बना होता है, जो आज सब लोग बहुत बनते हैं, तांबा और एल्युमिनियम में। ये बहुत ज़्यादा आजकल यूज में है, तांबा और एल्युमिनियम में, तो ये क्वेश्चन आ सकता है। नाइक्रोम, नाइक्रोम में क्या क्या होता है, निकल होता है, क्रोमियम होता है और लोहा होता है आपका। नाइक्रोम में निकल, लोहा, क्रोमियम तथा मैग्नीज भी होता है। निकल होता है, क्रोमियम होता है, आयरन होता है और मैग्नीज होता है। इसका परसेंटेज ज़्यादा नहीं पूछता है, इसलिए परसेंटेज मेंशन नहीं है, क्योंकि जहाँ दो से ज़्यादा चीज़ हो जाते हैं वहाँ पे परसेंट नेग्लेक्ट कर देता है। तो नाइक्रोम में क्या क्या होता है, nickel, chromium, iron, manganese. Stainless steel, stainless steel के अंदर क्या क्या होता है आपका, आयरन होता है, क्रोमियम होता है और मैग्नीज होता है। आयरन 89% होता है, क्रोमियम 10% होता है और मैग्नीज। तो आयरन और क्रोमियम नाइक्रोम और स्टेनलेस स्टील में दोनों होता है। Iron, chromium, manganese, iron, chromium, manganese, nichrome और स्टेनलेस स्टील दोनों में होता है। नाइक्रोम में एन से चालू हो तो निकल और ऐड हो जाता है। देखिए दो ये इंपॉर्टेंट है, अभी तक एग्जाम में नहीं पूछे गए लेकिन पूछ सकता है। इनवर, इनवर में क्या होता है, आयरन और निकल। इनवर जो है आयरन और निकल से मिलके बना है। इलेक्ट्रम, इलेक्ट्रम जो है गोल्ड और सिल्वर से मिलके बना है। तो इसका आप एक बार ध्यान रखिएगा। इसका आपको अगर कहीं से परसेंटेज मिल जाए तो इन दोनों का परसेंटेज याद कर लीजिएगा, वैसे पूछेगा नहीं लेकिन पूछ सकता है। ठीक है दोस्तों, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना मत भूलिएगा, ना पसंद आई हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हाँ, अगर आप चैनल पे पहली बार आए और अभी तक वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you दोस्तों।